हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं जेपीएससी मेंस के लिए और बीपीएससी मेंस के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न लाया हूँ। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर बटन दबाना ना भूले। तो ये जेपीएससी मेंस में इकोनॉमिक्स में और बीपीएससी मेंस के दूसरे पेपर में इसके आने की प्रबल संभावना है। ए आई भी है पूर्व की परीक्षाओं में बीपीएससी की। तो प्रश्न क्या है कि वैश्वीकरण का अर्थ क्या है, इसकी विशेषताओं एवं प्रभाव का वर्णन करें। भारत में वैश्वीकरण को प्रभावित करने वाले कारण क्या हैं। तो इसका आंसर जानने की कोशिश करते हैं, क्या होगा, किस तरह लिखा जाएगा परीक्षा में। तो उसका उत्तर है, पहले तो था कि वैश्वीकरण है क्या, तो विश्व को एकीकृत अर्थव्यवस्था के रूप में, वैश्विक गांव के रूप में परिवर्तित करना, अर्थात बिना किसी रुकावट के दो या दो से अधिक देशों के मध्य क्या क्या चीज़ होना चाहिए वैश्वीकरण में होता है जनरली। पूंजी निवेश संभव हो, तकनीकों का स्थानांतरण संभव हो, तीसरा मानवीय संसाधनों का स्थानांतरण संभव हो, चौथा उत्पादित वस्तुओं का बाजार संपूर्ण विश्व में हो। तो मतलब ये जो चार पॉइंट्स हैं वो मतलब जो दो या दो से अधिक देशों के बीच अगर होता है तो ये वैश्वीकरण कहलाता है। वैश्विक गांव के रूप में है जो कि विश्व को परिवर्तित करना है एकीकृत अर्थव्यवस्था के रूप में। अब है भारतीय संदर्भ में वैश्वीकरण या भूमंडलीकरण का सामान्य अर्थ यह है कि विदेशी या बहुराष्ट्रीय कंपनियों को भारत में निवेश हेतु प्रोत्साहित कर भारतीय अर्थव्यवस्था को विदेशी निवेश के लिए खोलना। तो मतलब क्या हो गया, वैश्वीकरण को भूमंडलीकरण भी करते हैं। मतलब जो विदेशी कंपनियां हैं या बहुराष्ट्रीय बड़ी-बड़ी जो कंपनियां हैं उसको क्या है, निवेश के लिए भारत में रोजगार लगाने के लिए, निवेश करने के लिए प्रोत्साहित कर भारतीय अर्थव्यवस्था को विदेशी निवेश के लिए किया। विदेशी निवेश का मतलब हो गया कि जैसे वालमार्ट है तो इंडिया में मान लीजिए कि उसको सुविधा जाए तो वहाँ लगा रही है, या जो भी कार की हो या अन्य उद्योगों की हो या किसी भी क्षेत्र में, तो वो भारत में आकर है जो कि रोजगार खोलना या उसको प्रोत्साहित करना। भारतीय उद्यमों व कंपनियों को विदेशी कंपनियों के साथ सहयोग की अनुमति प्रदान करना, मतलब दोनों के साथ भारतीय कंपनियां भी साथ में काम कर सकती है विदेशी कंपनियों के साथ, तथा भारतीय उद्यमों व कंपनियों को विदेशों में निवेश करने और किसी विदेशी इकाई को क्रय करने की अनुमति प्रदान करना। मतलब इंडियन कंपनी है जो कि विदेश में भी जाकर है जो कि विदेशी इकाई को खरीद सकती है। स्पष्ट है कि वैश्वीकरण ने भारत में आधुनिक प्रौद्योगिकी के स्वतंत्र प्रवाह को संभव बनाकर उन्नत तकनीकों तथा मानव संसाधन के आवागमन को सरल बनाकर विदेशी प्रत्यक्ष पूंजी निवेश का भारतीय अर्थव्यवस्था के वैश्विक संदर्भ में प्रतिस्पर्धी बनाया। तो इसका इससे क्या स्पष्ट होता है कि जो आधुनिक टेक्नोलॉजी जो है वो स्वतंत्र प्रवाह मतलब एक दूसरे के बिना किसी खास रुकावट के मतलब उन्नत तकनीकों का है जो कि या मानव संसाधन मानव संसाधन का मतलब श्रम जहाँ कम है वहाँ ज़्यादा, जहाँ श्रम ज़्यादा वहाँ ट्रांसफ़र होना। तो ये क्या है विदेशी प्रत्यक्ष पूंजी मतलब विदेशी पूंजी निवेश जो है जो कि भारतीय अर्थव्यवस्था के वैश्विक संदर्भ में क्या बनाया, कॉम्पिटिटिव बनाया है। अब है क्वेश्चन था वैश्वीकरण की विशेषताएँ क्या है। तो वैश्वीकरण ने परिवहन के विभिन्न साधनों तथा संचार की विभिन्न तकनीकों को विकसित कर विभिन्न देशों के मध्य भौगोलिक दूरी को कम किया है। मतलब संचार का बहुत सारे साधन हो गए हैं और विभिन्न साधनों यातायात के, तो उसके बीच क्या हो गया, मध्य जो भौगोलिक दूरी था, जैसे अमेरिका का इंडिया अगर हवाई जहाज़ या जब से मतलब और जितनी टेक्नोलॉजी विकसित हो रही है उससे दूरी क्या हो रही, कम हो रही है। दूसरा, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के विकास और विभिन्न देशों तक इसकी पहुँच ने वैश्विक या एक ग्लोबल संस्कृति को विकसित किया है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जिस तरह विकसित हो रही है, सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया, तो इससे काफ़ी श्रम बाजार क्या हुआ, व्यापक हुआ है। पहले था कि श्रम है मान लीजिए इंडिया में है तो दूसरे देशों में जाना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन अब है जो कि श्रम बाजार बहुत बड़ा हुआ है। शिक्षा का भूमंडलीकरण संभव हुआ है, जिस कारण शिक्षा तथा योग्यता से युक्त व्यक्ति विश्व में कहीं भी रोजगार पाने में सक्षम, मतलब कहीं भी लोग शिक्षा है जो कि अगर एडमिशन है तो कोई रोक टोक बहुत ज़्यादा नहीं है कि यहाँ का देश नहीं ले सकते, अगर उसी नियम है तो जा सकते हैं। तो ये हो गए विशेषता। अब हो गए प्रभाव, ये तो विशेषता हो गया। और प्रभाव क्या है, तो प्रभाव के अंतर्गत आर्थिक प्रभाव। तो एक चीज़ जान लीजिए, परीक्षा में बहुत कथा कहानी और लंबा लिखने से नंबर नहीं, तो जितने आपके पॉइंट्स रहेंगे, अगर पॉइंट छोटे भी हैं तो भी आपको ज़बरदस्त नंबर मिलते हैं। तो ज़्यादातर यही देखा गया बीपीएससी में, जेपीएससी में, आप अगर पॉइंट वाइज लिखते हैं तो बहुत ज़्यादा नंबर मिलता है। अगर आप थोरो लिख देते हैं और सही भी लिखें तो उसमें नंबर उतने नहीं मिलते हैं। तो मैंने इसलिए पॉइंट वाइज बनाया। तो वैश्वीकरण के प्रभाव में पहला जो है आर्थिक प्रभाव बांटा है, दूसरा क्या है सामाजिक प्रभाव। तो आर्थिक प्रभाव को देखते हैं, पूंजी निवेश में वृद्धि होती है। इसका प्रभाव क्या होता है वैश्वीकरण, पूंजी निवेश में वृद्धि होती है, पूंजीवाद का प्रसार होता है। तीसरा है आर्थिक असमानता में जो कि वृद्धि होती है, मतलब ये गरीबी अमीरी के बीच खाई ज़्यादा होती है। अंधी प्रतियोगिता, मतलब उसको मतलब जिन जिसकी ज़रूरत नहीं वो भी प्रतियोगिता होती है। नई व आधुनिक प्रौद्योगिकी की प्राप्ति व विकास। छठा है रोजगार के अवसरों में वृद्धि होती है। सातवां है कृषि के मशीनीकरण से उत्पादन में वृद्धि संभव है, मतलब कृषि का मशीनीकरण जितना अगर टेक्नोलॉजी आएगा तो तेज़ी से उत्पादन भी बढ़ेगा, उसको जल्दी जल्दी करने में होगी। मान मतलब बीज हो गए, उसके जो पार्ट्स हो गए उससे संबंधित। अब सामाजिक प्रभाव को देखते हैं।
सामाजिक प्रभाव क्या हुआ है वैश्वीकरण से? तो वर्ग भेद में वृद्धि हो गया है, एक दूसरे में ज़्यादा डिफरेंस हो गया है। सामाजिक संबंधों में औपचारिकता में वृद्धि, विवाह जैसी महत्वपूर्ण संस्था पर विपरीत प्रभाव पड़ा है। परंपरागत संयुक्त परिवार का विघटन हुआ है। सांस्कृतिक संघर्ष में वृद्धि हुई है। संस्कृति का प्रदूषण हुआ है। सातवां है, व्यस्त दिनचर्या और समय के अभाव के कारण व्यक्तिगत तनाव में वृद्धि हुआ है। महिलाओं के प्रति की सोच में बदलाव, सकारात्मक नकारात्मक दोनों में वृद्धि हुई है। सामाजिक विधानों की नियंत्रणकारी भूमिका में कमी आई है। तो ये हो गया आपको वैश्वीकरण के प्रभाव। अब जो क्वेश्चन था कि भारत में है जो कि वैश्वीकरण को प्रभावित करने वाले कारण या कारक कौन-कौन हैं, तो उसको देख लेते हैं। पहला पॉइंट, उन्नत तकनीक की आवश्यकता, इसने वैश्वीकरण को प्रोत्साहित करने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका है। दूसरा है, भारतीय उद्यमों व कंपनियों को भारतीय व अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में प्रतिस्पर्धी बने रहने की बाध्यता कर दिया है। तीसरा है, सरकार की उदारीकरण नीतियाँ, जिसके तहत विदेशी प्रत्यक्ष पूंजी निवेश कर ढांचे में सुधार और उन्नत विदेशी तकनीकों के आयात को आसान बनाकर वैश्वीकरण को प्रोत्साहित किया गया है। चौथा है, पूर्व में कुछ विकासशील देशों द्वारा वैश्वीकरण की नीति अपनाए जाने के बाद उनकी सफलता का है जो कि अनुभव हुआ है। तो ये हो गया आपको वैश्वीकरण क्या है, क्या अर्थ है, वैश्वीकरण की विशेषता और प्रभाव, और वैश्वीकरण के भारत को जो प्रभावित करने वाले कारक हैं। ये प्रश्न था, ये प्रश्न आई हुई थी बीपीएससी में, जस्ट लाइक एक या दो पीछे आप क्वेश्चन देख सकते हैं। तो ये मेंस, जेपीएससी मेंस में भी आने की संभावना और बीपीएससी मेंस का आपको वीडियो कैसा लगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।